2019 की तुलना में 2024 लोकसभा चुनाव के first phase की वोटिंग बहुत कम हुई है, तकरीबन पाँच फीसदी कम, यानी 70 से पैंसठ फीसदी ये वोटिंग हुई। और उसके बाद चुनाव आयोग हो, सत्तासीन पार्टी हो या विपक्षी खेमा, सबने इसे अलग-अलग एंगल से देखा और सबका अपना अपना दावा है, अपना अपना समीकरण है। सबके बारे में सिलसिलेवार तरीके से मैं बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले फोकस करेंगे चुनाव आयोग की उस मीटिंग के बारे में जिसके बारे में चर्चा ये हो रही है कि हीट वेव को लेकर ये मीटिंग हो रही है। दरअसल चुनावी माहौल में चाहे वो पत्रकार हो, आम जनता हो या पार्टियां हो, सबको ये तो समझ में आ रहा है कि इस माहौल में, यानी गर्म माहौल में, एक तो सियासी तापमान बढ़ा हुआ है और उसके बाद मौसम का भी तापमान बढ़ा हुआ है। इन दोनों ही माहौल में लोगों के लिए बहुत मुश्किलें आ रही हैं। ये मुश्किलें उस दिन सबको दिख गई जिस दिन मतदाता नाखुश नजर आ रहा था, वो मतदान केंद्र पे नहीं पहुंच रहा था और शाम होते होते तक first phase की वोटिंग में ये तस्वीर साफ हो गई कि मतदाता जिस भी वजह से नाखुश हो वो मतदान केंद्र पे तो नहीं पहुंच रहा है। अब इसके लिए 11 तारीख को pmmodi की भी एक बैठक हो चुकी है हीट वेव को लेकर, लेकिन समाधान क्या है, विकल्प क्या है? अगर चुनाव आयोग इस वक्त बैठक भी कर रहा है तो फिर ऑप्शन है नहीं, क्योंकि अगर आप और आगे बढ़ते हैं तो उत्तर भारत के राज्यों में गर्मी और भी ज्यादा बढ़नी है। कई राज्यों की अगर मैं बात करूं जिसमें बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, इन सारे हिस्सों में लू की स्थिति हो गई है। तो अब चुनाव आयोग तारीखें ना पीछे जा सकती है ना आगे बढ़ाने पे और चुनौती हो सकती है। कुछ राज्यों में हालांकि मानसून के दस्तक देने की खबर है, लेकिन उसमें भी अभी कोई इस तरीके का बदलाव हो कि वोटर बहुत उत्साहित हो जाए, इसके लिए हमें थोड़ा इंतजार करना होगा कि क्या हो सकता है। लेकिन अब मैं सियासी पार्टियों के एंगल से आपको ये खबर समझाती हूं कि उनका क्या दावा है। बीजेपी कह रही है कि कांग्रेस पार्टी के जो कोर वोटर्स हैं वो नहीं निकल रहे हैं मतदान केंद्रों पे, वो इसलिए नहीं पहुंच रहे हैं क्योंकि उन्हें यकीन है कि ये हारेंगे ही, वो जिन भी चेहरों पे दाव लगा रहे हैं वो हार जाएंगे, इसलिए वो नहीं निकल रहे। कांग्रेस पार्टी इस दाव में क्या कहती है? कांग्रेस पार्टी की दलीलें हैं कि वोटर बहुत हतोत्साहित हो चुका है, वोटर में कोई खुशी नहीं है, वोटर को पता है कि हम वोट दें या ना दें हमारी स्थिति यही रहने वाली है। यानी कांग्रेस पार्टी कुल मिलाकर ये बताना चाहती है कि 10 साल एंटी इनकम्बेंसी की वजह से वोटर नहीं जा रहा है। हालांकि जानकार ये बताते हैं कि 2019 में भी यही कहा गया कि first phase में बीजेपी की स्थिति ठीक नहीं है, लेकिन जब चुनाव परिणाम आया तो बीजेपी बेहतर शुरुआती वक्त से ही कर रही थी और यही वजह है कि उसी 2019 के आंकड़े को उठाकर बीजेपी बार-बार दिखा रही है अपने विरोधियों को कि आप इस गलतफहमी में, इस मुगालते में मत रहिए कि अगर मत फीसद कम हुआ है तो इससे बीजेपी को ही नुकसान हुआ है। ये आपके लिए सबक है, ये आपके लिए संदेश है कि आपके लिए वोटर आज भी उत्साहित नहीं है और यही वजह है कि वो मतदान केंद्र तक नहीं पहुंच पा रहे। अब मैं देश की अलग-अलग जो सियासी पार्टियां हैं उन्होंने क्या कहा है उस पर भी जरा मैं फोकस करती हूँ। कांग्रेस पार्टी ने सीधे कहा एंटी इनकम्बेंसी का मामला है, वोटर नहीं पहुंच रहे हैं। तेजस्वी यादव ने बिहार से कहा कि आपका पहला शो फ्लॉप हो चुका है।
समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव कहते हैं कि आपने जितने भी सब्ज बाग दिखाए हैं, आपने जितने भी वादे किए हैं, उस पर कोई भरोसा नहीं कर रहा। लेकिन क्या यही सच्चाई है? और इस सच्चाई के दरमियान जो ये बैठक चल रही है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन की हो या सरकार के स्तर पे हो, क्या इससे वोटर दूसरे फेज में यानी 26 तारीख को वो खुश होकर मतदान करने के लिए निकलेंगे, चाहे आप जितने इंतजाम कर लीजिए? क्या वाकई मौसम ही वजह है या इसके पीछे वोटर्स के मन में कुछ और है, अंडर करंट चल रहा है, साइलेंट वोटर है? ये सब कुछ तय होगा 4 जून को, जिसके लिए हमें इंतजार करना होगा। इस बीच सियासी पार्टियों का दावा कुछ अलग ही है।